नमस्कार, मेरे प्यारे देश्वासियों, आज मैं अपनी बात की शुरुवात, एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूँ कृतम में दक्षिने हस्ते, जयो में सव्याहित हूँ, इस बात को भारत के संदर्व में देखें, तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है, हमारे देश ने एक तरफ करते वका पालन किया, तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली, कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन, सो करोड वैक्सिन डोज का कठीन, लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है, इस उपलब्दी के पीछे, 130 करोड देश वासियों की करतव्य शक्ति लगी है, इसलिए ये सफलता भारत की सफलता है, हर देश वासी की सफलता है, मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बढ़ाई देता हूँ, साथियों, सो करोड वैक्सिन डोज, ये केवल एक आंकडा नहीं है, ये देश के सामर्थ का पतिबीम्ब है, इतिहास के नए अध्याय की रचना है, ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है, ये उस नए भारत की तस्वीर है, जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है, साथियों, आज कई लोग भारत के वैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना, दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं, भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है, उसकी सराना भी हो रही है, लेकिन इस विश्ट्रेशन में एक बात अक्सर छूड़ जाती है, कि हमने ये शुरुवात कहां से किया है, दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना, वैक्सिन खोजना, इसमें दस्यकों से उनकी महारत हैं एक्स्पोर्टाईज थी, भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निर्फर रहता था, हम भारते मंगवाते थे, इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महमारी आई, तो भारत पर सवाल उठने लगे, क्या भारत इस वैस्ट्ट्रीक महमारी से लड़ पाएगा, हुआ भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेंदे का पैसा कहा से लाएगा, भारत को वैक्सिन कम मिलेगी, भारत के लोगों को वेक्षिन मिलेगी भी या नहीं कि या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोख सके बाती बाती के सवाल थे है लेकिन आज ये सो करोड़ वेक्सिन डोच हर सवाल का जवाब दे रहा है